मित्रों, जब हम कोई स्वप्न देखते हैं और हमारी आँखें खुलती है तो हम स्वप्न फल जानने के लिए बेचैन हो जाते हैं कि मैंने जो सपना देखा है उसका क्या फल होगा, शुभ होगा या अशुभ होगा। तो सपने में सांप का देखना कैसा होता है? तो मित्रों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन ज़रूर दबाइए ताकि जब मैं कोई धार्मिक वीडियो डालूं तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो सपने में सांप का देखना, अगर आप सपने में सांप को फन फैलाए हुए देखते हैं तो यह सपना बहुत ही शुभ माना जाता है। स्वप्न शास्त्र के अनुसार इस सपने का अर्थ यह है कि आपको भगवान भोलेनाथ का, का आशीर्वाद मिलने वाला है। साथ ही आपको जीवन में शुभ फल की प्राप्ति होगी। अगर आप सपने में हरे रंग को के सांप को देखते हैं तो आपको कोई बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। सपने में सफेद रंग के सांप को देखना बहुत ही शुभ माना जाता है। अगर आप सपने में सफेद रंग के सांप देखते हैं तो आपकी सभी मनोकामना पूरी होगी। आपके घर में जल्द ही माँ लक्ष्मी पधारेगी। आपको धन वैभव की कभी कमी नहीं रहेगी। अगर कोई सांप आपके पीछे पड़ गया है, कहीं आप जा रहे हैं और स्वप्न में देखते हैं कि सांप आपका पीछा कर रहा है, तो यह भी शुभ संकेत होता है। इस सपने का यही मतलब होता है कि आपके जीवन में जो सारी परेशानियां हैं, जो सारी कष्टें हैं, वो सब परेशानियां जल्द ही समाप्त होने वाली है। साथ ही आपको सामाजिक मान प्रतिष्ठा बढ़ने वाला है। आपके किए हुए कार्य को समाज के लोग काफ़ी पसंद करेंगे, आपको काफ़ी जस मिलेगा। तो सपने में सांप का देखना बहुत ही शुभ सपना माना गया है।